हाई गैस विलकम तुमाई चैनल तेकुक एफफ इंदेस्पिलन आज मैं आप लोग कैसा शेया कने वाली हूँ तेकुक उन्षट सुपर निचरल पावर और हाँ मैं यूनमीन भी एक्सपिलेंड कर दूँगी बांगश्यान भी शौर्ट एक्सपिलेंड कर दूँगी अप लोग कैते हो ना कि मैं पाकिस्तान सुई या कोई और जगासे इसलिए मुझे रिप्लै नहीं करते हो मुझे थोड़ी पता है कि आप कहा से हो कही से भी हो मुझे कोई फरक नहीं पता है आप एक इनसान हो मुझे सपोर्ट कर रहे हो यह मेरे लिए बहुत बड़ी बात है और मैं आप लोगों से बहुत बहुत प्यार करती हूँ और हाँ ताकि आप लोग को मेरी कहानी अच्छा लगे और अगर आप लोग को अच्छा लगता है तो यह मेरी लिए बहुत बड़ी बात है तो आप कहानी को शुरू करती हूँ ठीक है यहाँ पर सुपर निचरल पावर है जॉनकुक के अंदर वो एक मेरेल क्लास फैमिली में जनम गय है लेकिन उसके अंदर एक बहुत अंधूरनी शक्ति है जिससे वो जान जाते हैं कि अप किसके साथ क्या होने वाले हैं जैसी उसको पता चल जाते हैं कि किसी के साथ बुरा होने वाले हैं जॉनकुक तुरांत उसकी मत करने के लिए चले जाते हैं और उसको बूर काम करने क को कहते हैं जौकुक हम मिडिल क्लास फैमिली से हैं तुम ऐसा कुछ मत करो जिसे तुम सब लोग की नजर में आ जाओगे अगर सब को पता चल गया कि तुम्हारे अंदर एक अंधुरोने शक्ति है और तुम पहले से जान जाते हो कि आगे किसके साथ क्या दुर्घटाना होने वाले हैं तो भी सब लोग तुम्हारे पीछे पार जाएंगे जौक को कहते हैं इसने मेरे पीछे पारने की क्या बात है अगर मैं स आरेक्ली मत क्या करो तुम सबसे थोड़ा सा हाइड रहो बरना सब लोग तुम्हारे पीछे पार जाएंगे जौकु तुम्हें कितनी बार समझाए जौक को कहते हैं ठीक है मैं समझ गया जौकु त्यांग और जीमिन एक ही स्कुल में पढ़ते थे जौकु त्यांग को अच्छे दोस्ती हैं जीमिन आठ्यांग बेस्ट वैंड है बड़ी सोर्मैट कुछ भी कहलो इन दोनों की बिच में रिश्टा बहुत ही आच्छा है जीमिन त्यांग को पसंद करते हैं और जीमिन की फैमिली से जीमिन को पहले से बोल दिया है कि तुम त्यांग के साथ बह जैसी उसका करना वो त्यांग की आगी पीछे गूमते रहते हैं त्यांग और जिमिन हमेशा साथ में रहते हैं लेकिन जान को उन दोनों को पीछे बैठ के देखते रहते हैं वो हमेशा त्यांग को फॉलो करते हैं त्यांग क्या करते हैं उसके साथ अगर कुछ बूरा होने लगते हैं तो जोनको हमेशा उसकी मदद करते हैं लेकिन कभी उसको सामने नहीं आते हैं जैसी जोनको त्यांग की मदद करते हैं लेकिन बीच में हमेशा जीमिन आ जाते हैं त्यांग को लगता है कि जीमिन ने उसको सेफ किया है हर मुसिबत से त्यांग को ऐसा ही लगता है क कि जीमिन ने उसकी मदद की है तो कि त्यांग को जीमिन बहुत अच्छा लगने लगा और वह भी बहुत अच्छी दोस्त भी है जीमिन और त्यांग हमेशा साथ में बैठते हैं बहार जाते हैं तो साथ में जाते हैं बात करते हैं तो यह दोनों ही बात करते हैं त्यांग कभ दोस्ती हो जाते हैं लेकिन त्यांग के साथ जंग की दोस्ती नहीं होते हैं क्योंकि त्यांग ने कभी उसको भावी नहीं दिया या फिर एक कहा जाए कि त्यांग सामने राखना जाएता हो बीना कुछ सोते समझें लेकिन कैसे रख पांगा जब वो मुझे नोटइसी नहीं कर रहे है वो जमिन के साथ इस दोस्थी करता है ताकि वो त्याऑं की करीफ जासपने वो त्याऑं के साथ बात तो करना चाहते है लेक 충 त्याऑं हमेशा उसके सामने से चले जाते हैं कभी उसको देखते भी नहीं है जॉन को बहुत बुरा लग रहा था कि त्यांग कभी तो मुझे देखा करो लेकिन नहीं एक दिन त्यांग सामने से चले जा रहे थे उसके सामने एक बहुत बड़ा पत्थर था वो उसके साथ टक्रने वा तुम्हारा बहुत बहुत शुक्या कि तुमने मेरी मदद की जीमिन कहते हैं कोई बात नहीं वो भी अच्छा बनने के लिए कुछ नहीं कहते हैं उसको कि मैंने नहीं किया जानकुक को बहुत बुरा लगा था कि जीमिन हमेशा उन दोनों के बीच में आ जाते हैं ऐसे ही बहुत बहुत होते हैं, जब त्यांग मुसिबत में परने वाले थे, जॉनकुक त्यांग की मदद करते हैं, लेकिन त्यांग जॉनकुक को नर्डिस नहीं करते हैं और जिमिल बीच में आ जाते हैं, कुछ दिन बीच जाने के बाद, एक दिन ऐसे होते हैं, कि को चोट लग जाएगा जैसी जोनको के बात पता चलते हैं वो त्यांग कहा है जीमिन से पूछते हैं जीमिन कहते हैं तुम एसा क्यों पोच रहे हो कि वो कहा है जोनको कहते हैं मुझे उसे मिलना है मुझे उसे कुछ बताना है तो जीमिन कहते हैं वो तुमसे नहीं मिलेगा क और उसको कुछ बताना है बहुत ही ज़दा इंपोर्टेंट है लेकिन इसी टाइम पर बारी शुरूर हो गया था जिमिन कहते हैं मुझे नहीं पता वो कहा है जॉन को कहते हैं मुझे पता है कि वो कहा होंगे शायद वो ट्रेर्स पर होंगे उसके घर के एड्रिस बताओ तो जमिन कहते हैं तुम उसके घर पर क्यों जाने वाले हो आप बारिश शुरूर हो गया है तुम्हें तुम्हारा घर जाना चाहिए तो जमिन को कहते हैं मुझे त्यां के घर जाना है और उसके साथ बारिश में भीगना है जमिन कहते हैं मैं भी जाओंगा जमिन को कुछ नही को कहते हैं बारिश है इसलिए ज्यादा इस पिडली नहीं चला सकते हैं तो जोंको कहते हैं ठीक है जैसी यह दुनों आके पहुशते हैं इमिडियेटली जॉनकुप टैरेस पे आ जाते हैं और वो देखते हैं त्यांग केले के चिलके में अपने पैर फिचल के गिनने वाले ह हैं और उसको गिने नहीं देते हैं त्यांग शॉक हो जाते हैं कि किसने उसको पीछे से बखता है जैसे जॉनकुप टैरां को बचा लेते हैं और उसको छोड़ देते हैं जिमिन पीछे से त्यांग के सामने आ जाते हैं त्यांग को लगता है कि जिमिन उसको बचाया है और चोट लगने वाला था लेकिन तुमने मुझे बचा लिया जी मिन त्यांग को हाग करके कहते हैं तुमने सही कहा मैं तुमें कभी कोई भी चोट नहीं पहुचाने दूँगा और मैं तुमें एक खरूस भी नहीं आने दूँगा इह बात सुनके जॉनको को बहुत बुरा लग कि जीमिन ने उसकी मदद की जीमिन तो बहुत ज़दा खुश थे जीमिन मन में सोचते है मैं जो चाहता हूँ बोही हो रहा है चलो अच्छा ही है कि त्यांग मुझे पसंद करने लगए है और उसको लगए है कि मैं हमेशा उसकी मदद करता हूँ उसको सेफ करता हो हर मुसिबत से वो खुश को बहुत ज़दा लगए समझ रहा खा लेकिन एक खुशी कपता करेगा किसी को नहीं पता त्यांग जीमिन को कहते है चलो तुम भी भीग गया हो मेरी बज़े से हम दोनों ही नीचे चलते हैं और जाके अपने सर को पोश ले गए है बनना ठंड लग जाएगा जीमिन कहते है तुमने सही कहा मुझे ऐसे भी बारिश में भीगने के आदत नहीं मुझे बारिश में भीगना पसंद नहीं लेकिन फिर भी मैं ही हापे उसके बज़े से और त्यांग उसकी बातों को ध्यान से नहीं सुनते है तो जीमिन रुख जाते है और कहते है ये मेरे टांग से फिसल के क्या निकलने वाले थे आच्छा हुआ त्यांग ने नोटिस नहीं किया मैं जो उनको कि बार में नहीं बोल सकता हूँ कि उसने मुझे यापी लेकर आया है और उसने उसको बचाया है त्यांक कहते है जिमिन क्या हो तुम क्या सोच रहे हो और हाँ तुम्हें बारिश में भीगना पसंद नहीं लेकिन ऐसा क्यों मुझे बारिश में भीगना बहुत पसंद है और अगर कोई साथ में मिल जाए बारिश में भीगने के लिए तो फिर बात ही क्या है बहुत अच्छा हो जाएगा अगर ऐसा होते है तो जीमिन कहते है तुमने सही का मुझे भी एकेला बारिश में भीगना पसंद नहीं किसी के साथ बारिश में भीगने की मसरी कुछ और है और मुझे अच्छा लगा तो मैं इसाथ बारिश में भीगत हुए त्यांग कहते है तुपर थोड़ा सा और भीगना चाहोगी जीमिन कहत अभी तो तुम बोल रहे थे किसे के साथ भीगना पसंद है जिमिन को समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या कहे तो फिर त्यांग उसको कहते है जिमिन अब चलो नीचे चलते हैं तुम बाद में सूच लेना तुम्हें क्या करना है ठीक है त्यांग को समझ में आ जाता है कि जि पिले तियांग जिमिन को जाने के लिए केते है। कपड़े बदलने के लिए। उसके बाद तियांग जाके कपड़े बदाल कराते हैं। और ये दोनों साथ में बैटके कॉपी पी रहा था। त्यांग को बहुत अज़्या लग opposite था, बारिश की मौसम में, बारिश की सामने, वीड़ो के पास खारे हूए कि कपी पीना। लेकिन जीमिन, शोपे पी बैटके, टीवी देख रहा था और कपी पी रहा था। त्यांग को बहुत ज़्यादा बोरिंग लग रहा था कि उसके साथ जीमिन, वीड़ो के सामने खरे होके कफी नहीं पी रहा है वो सोपी बैट के टीवी देख रहा है और कफी पी रहा है जिमिंग के तो बहुत ज़्यदा मज़ा आ रहा था टीवी देखते हुए कफी पीना वो महुत ज़्यदा मिस करता है और त्यांग को कहते है त्यांग सोपी बैठ जाओ हम दोनों लेकिन वो एपी बहुत निभान देखने के बाद लिकिन वो एई ही मन में बूल रहा था कि एक बार तुमुझे नोटिस करो एक बार सही मुझी देख लो मैं तुम मुझी नोटिस क्यों नहीं करते हो इतना इग्णर करने की चाहत shaken इसलिए कि मैं रिच नहीं हूँ, तुम्हारे जैसा बिलियोना नहीं हूँ, मैं मिडिल कलस से हूँ, क्या मेरी गलती है, लेकिन त्यांग को तो पता ही नहीं कि जोंको कुछ से पया करते हैं, और त्यांग जो मिडल कलस लागों को नोटिस नहीं करते हैं, इसमें उसकी कोई करा है कि अपनी बढ़ावर की लोगों से दोस्ती करना और हां किसी मिडल क्लास या फे लो लेविल की लियागों के साथ दोस्ती मत करना इससे तुमारी लेविल नीचे गिर जाते हैं तो त्यांग बच्पन से यही सबसुन के बड़े हुए थे तो वो ही सुच रखते हैं इस इसलिए वो अपने सार नीचे कर लेते हैं और वो किसी सोच में डुबा हुआ था उसी टेम पे त्यांग ने जांग को नोटिस किया जांग ने देखा कि नीचे कोई लाखा बारिश में भीग रहा है त्यांग नोटिस काते हैं नीचे जो लाखा बैठा हुआ है बारिश मे जॉनकुक नीचे अपने सर करके दो रहा था कि त्यांग ने उसको आज भी नोटिस नहीं किया उसने आज उसको पीछे से पाका लिया था उसको पीछे से हग किया था लेकिन त्यांग ने तो यह जानते भी नहीं है कि जॉनकुक ने उसको बचाया है लेकिन जॉनकुक को बह बहुत ही ज़दा तेज हो गए थे जिससे यह पता चलता है कि वो उसको कितना प्यार काते हैं लेकिन यह सब प्यार बहुत ही ज़दा फीका लग रहा था जब त्यांग उसको नोटीची नहीं करेगा अंदर से जिमीन त्यांग को आवाज लगाते हैं त्यांग वहापे खरे करे हो इधा रखे बैठ जाओ मुझे तुम से कुछ बात करनी है अग तुमें कुछ बता ना है त्यांग कहते है क्या हो जिमि वो जैसी इधार फेस टार्म काते हैं जौनकुक्ट वहां से उटके चला गrads ऑफया हम लिए वहाँ में लूत को देख रहा है उसलिए घाज दो रहाक को हुआ लूत कर दो साब हुआ से जार रहे द्यांग नीशे को दून रहा है लेकिन किसे को नहीं देखते है त्यांग देखते है जो लगका बारिश में भीग रहा था वो हापे नहीं है जीमिन कहते है तुम किसको ढूल रहे हो त्यांग कहते है पता नहीं मुझे ऐसा लग रहा था कि कोई हापे बारिश में भीग रहा था लेकिन मैंने उसका फेस नहीं देख पाए जैसी मैंने उसकी फेस देखने की कोशिश की लेकिन बो तो यहां से चला गया जीमिन कहते है कहीं वो जौन कोक तो नहीं तो वो त्यांग की हैंड पकरके उसको सुवब पर लेकर आते है और कहते हैं त्यांग यहाप बैठ चाओ तुम क्या कर रही हो तुम बारिश में और जदा भीगोगे तो तुम भीमार हो जाओगे देखो उइंडो से बारिश की बुंदे आ रहा है तुमारी फेस पे तुम यहाप बैठना चाहिए और फिर जीमीन उइंडो बंद कर देते हैं जिसे त्यां कुछ नहीं कहते है जीमीन को और फिर वो उसके साथ बात करना शुरूर करते हैं जीमिन बोलते हैं क्या मैं आज रात को तुम्हारे घर रुक जाओ त्यांग कहते हैं ठीक है मुझे कोई बाब्रिम नहीं जीमिन कहते हैं अच्छा ही हुआ मुझे उसके साथ टाइमिस्पें करने का मौका मिलेगा इससे पहले कि जीमिन त्यांग की करिवाने की कोशिश करते उसी टेम पे त्यांग की कजिन यूंगी आ जाते हैं और कहते हैं त्यांग कैसे हो तुम त्यांग कैते हैं मैं बहुत अच्छा हूँ तुम कैसे हो और इस टेम पे कैसे आना हुआ यूंगी कैते हैं मैं तुमसे मिलना चाहता था और ऐसे भी मैं घर पे बोर हो रहा था तो अंकिल अंटी ने कहा मैं तुमसे आखे मिल लो तो चलो हम साथ में गेम खेटे है त्यांग कहते है ठीक है इससे मिलो यह मेरे बेस्ट फ्रेंट जीमिन जीमिन कहते है यह कौन है लेकिन मेरे हार्ट बीट उसको देखकर क्यों धरक रहा है मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं उसको दिल दे बैठा हूँ लेकिन ऐसा नहीं हो सकते है क्योंकि डैड ने कहा मुझे त्यांग को पतना है और उसके साथ शादी करनी है लेकिन मुझे तो यूंगी पसंद आ रहा है अ उसको तो कारेंट लग जाते हैं वो कहते हैं चलो क्या हुआ त्यांग अगर मुझे पसंद ना भी करें तो मैं यूंगी को पटा लोंगा क्योंकि बोवी तो रिची है और डैट को कोई पॉब्लम नहीं होंगे उनको तो रिच से मतलब है लिके मुझे मुझे मेरा प्यारा च सनते हैं उसकी हारविट और भी जड़ाते हैं और वो बिलश करना शुरू अगर यूंगी और देल्शेघंग आते हैं यूंगी को कुपी जिमिन पसंद आते हैं को भी उसके साथ बात करना चाहते हैं जिमिल त्यांग और यूंगी साथ में बैठके बहुत इजगा मस्ति कर रहा था देखते देखते बहुत दिन हो गये थे अब यह लोग कॉलेज में जाने वाले थे त्यांग और जीमिन जिस कॉलेज में एडमिट होने वाले हैं वो बहुत ही ज़दा हाई लेवल की है और वहाँ पर जाने के लिए बहुत स जाहाथ को पूरा किया है जो एक आमी लाको को चाहिए होते हैं वो सब कुछ जानको की डैड और मॉम जानको को दिया है तो आप जानको को त्यांग और जिमिन जिस कॉलेज में एडमिट होने वाले हैं उसी कॉलेज में एडमिशन लेना था जानको की डैड कहते है कोई बा लेकिन उसकी parents कहते हैं हम दोनुने इतने सारे पैसे को बचाया है कि इसके लिए तुम्हाय लिए और तुम्हें वह सारी खुशी मिलेगा जो तुम्हें डिजाब करते हो जांगु के मौम कहते हैं तुम हम दोनों के बारे में मत सोचो हम दोनों ने जो कुछ भी किया है तुम हाई लिए अब तुम अपने शौक को पुरा करो तुम अगर अमीरों की कॉलेज में जाना चाते हो तो जा सकते हो हम तु तुम दोनोगो को छी नहीं कहाँगे तुम जी से वह घुशी रहते होब हम भी खुश रहेंगे तो पे जौख उस कोलेज में हो जाते हैं त्याग और जीमinh स्कॉलेज में बातने पर नहीं दख से लिए गयर नहीं हाज पीछे Приयट लम पेंटर गयरो एविडी डेय चाहे त्यांग उसको नोटिस कर या ना करने एक दिन तो नोटिस कर ही लेगा क्योंकि इस कॉलेज में कोई मिडल क्लास के लग्गे पढ़ नहीं सकते है इस कॉलेज में बहुत साइब पैसे लगते हैं पाड़ने के लिए जहां पर जॉंप करके पहुचे हैं तो त्यांग तो आप उसको नूरीस करना ही होगा जोंगु को ऐसा लगा था क्योंकि आपर सब अमीर है तो त्यांग आमीरों को तो नूरीस करते ही है लेकिन त्यांग के पस ट्रैम कहा है वो तो जीमिन से बाते करने में बिजी था और जीमिन भी उसको बाते करने में लगा दिया था तो आप जोंगो को ए नजार आते हैं कि त्यांग के साथ बहुत बुरा होने वाले हैं आज तो जोंगो त्यांग के सामने ही आ जाते हैं और इसको कहते हैं त्यांग मेरी बात सुनो मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ त्यांग कहते हैं कौन हो तुम जोंगो कहते की आप सब्स्जाना के लिगे अगर मना ंशाना जाए त्यांग के त्याइब क्यूं रूगा को बार खुंगा है और मैं यहां पर नहीं खड़ा हो सकता हूं मुझे घर जाना है ठीक है उफां थक गया हो, मैं घर ज़रे चाहरे हैं, जो throwing को कहते हैं, पांच मिंदे के लिए रुप जओ, फिलीज, लेकिन त्याहं उसकी कोई बात नहीं सुन्टे हैं, और तयां कोई अंतारयामी हो क्या, तुमने कहा यरे साथ बुरा हो जाएगा, और इसलिए मेरे साथ बुरा ही होने वाला है ऐसा कुछ नहीं है मैं आज तुमें पुरूप कर दूँगा हटो मेरे सामे से तो त्यांग उसकी कोई बात नहीं सुन रहा था त्यांग इहां से जाने लगते है तो पे उसके पीछे जीमिन भी जाने लगते है जानग को पीछे ही जा रहा था त्यांग को रोकने के लिए लेकिन जीमिन जानग को रोक देख और बोड़ते है तुम इसका पीछा क्यों कर रहे हो प्लीस हम दुर ऐसे भी शादी काने वाले है वो जूट बोल देते है उसको बचाने के लिए उसको ऐसा लगत है कि जुनको वो त्यांग बीच है इसले उसको पेषाण करना जाते है उसको फशाना चाते है जीमिन भी उसको गलत समझ रहे थी त्यांग बहुत ही स्पीड़्ी हाज से जा रहा था जाउनको थूरा सा लेट हो गए थे जिमिन की बज़े से, क्योंकि उसने उसको रोग गया था लेकिन अब त्यांग के साथ क्या होने वारे हैं जैसी वो बिल्डिंग के नीचे से जा रहे थी उपर से कोई पथर उसके उपर गिने वारे थी जॉनकुक दोर के जाते हैं और त्यांग को धका देते हैं और उसके उपर ही वो पथर गिर जाते हैं जॉनकुक की सर पर चोट लग जाते हैं वो बेहोश हो जाते हैं जॉनकुक की सर से बहुत ज़दा खोन निकल रहे थे त्यांग को समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करें जोनकुक की साथ यह सब कुछ हो गया है, वो बहुत ज़्यादा घपरा जाते हैं और वो कहते हैं, इसका मतलब वो सही कह रहे थे, लेकिन ऐसा कैसी हो सकते हैं, वो इसी स्रच में डूप गय थे, और यहापे जोनकुक की सर्च से बहुत ज़्यादा खुन निकल रहे थे, फिर त्यांग कार बाहर निकलते हैं, लेकिन उसके हाथ बहुत ज़िदा काप रहे थे, इसलिए योंगी जनकुक कार पर बैठते हैं, और त्यांग भी पीछे ही बैठ जाते हैं जनकुक के साथ, त्यांग की पैर पे जनकुक की सर रखा हुआ था, त्यांग जनकुक को देख जाते हैं जिमीं की आखों से आंसु निकल रही थे कि जोन कुक ने बहुत बार उसको कहा था कि प्लीस मेरी मदद करो ताकि में तयांग से बात कर सको लेकिने उसकी कोई मदद नहीं कि और इतनी दिनों से जो भी कहा है सबको सच हुआ था तो फिर जिमी अपनी सारी गल्दी मान लेते है और त्यान को बताते है त्यान को कहते है तुमने मुझे पहले क्यों ने बताया है वो मुझे स्कोल से नोटिस कर रहे है तो जमिन कहते है हाँ और तुम मुझे आप बता रहे हो उसने मेरी इतनी मदद की है तुपे जमिन कहते है Sorry क्योंकि मुझे लग रहा था कि मैं तुम से प्यार करता हो लिकि मैं तुमसे नहीं यूंगी कहते है इस टैम पे इन सारी बाते काने की टाइम नहीं है तुम इस सब बाते बाद में का लेना अब हम हॉस्पिटल पहुँच गये हैं चलो त्यां उसको हॉस्पिटल के अंदा लेका जाते हैं मैं जल्दी से नार्स को बुलाता हूँ अब ही डाक्टर उनार्स जल्दी से जानको को ओटी में लेका जाते हैं और कुजदे पाद जब डाक्टर बहाँ निकलते हैं त्यां सामने जाकर कहते हैं डाक्टर क्या भो ठीक है डाक्टर अपनी पेस को थोड़ा से सेट करके कहते हैं वो अभी होश में नहीं है, पता नहीं कब तक होश उसको आएगा, लेकिन आप लोग कौन हो, तो त्यांग, योगी और जीमिन कहते हैं, हम लोग उसकी दोस्त हैं, डाक्टर कहते हैं, उसकी पैरंस को खबर कर दो, कि वो बेहोश है, और उसको एक्सिडेंट हो गया है, वो ल यही सोच के बहुत ही जदा प्रेशन हो जाते हैं, कि जांग को उसको इतनी दिनों से पसंद करते हैं, उसने हर मुसिबात के टैम पे त्यांग को सेफ किया था, लेकिन त्यांग ने कभी जांग को नोटिस ही नहीं किया, अब त्यांग को बहुत ही बुरा लग रहा था, त तो ऐसी ही दो दिन बीच जाते हैं, जॉंकुक की होश नहीं आते हैं, त्यांग बहुत ज़्यदा पागल हो रहे थे, कब जॉंकुक की होश आएगा, लेकिन दो दिन बाद जब जॉंकुक की होश आते हैं, त्यांग उसके सर के सामने बैटा हुआ था, जॉंकुक जैसी ही आ उसको समझ में नहीं आ रहा था लेकिन त्यांग वह अरूर है थे जॉन को कहते हैं तुमने मुझे कभी कुछ कहा क्यों नहीं जॉन को कहते हैं क्या कहते हैं तुमने कभी मुझे नोटीस नहीं किया त्यांग कहते हैं तुम मुझे नोटीस कराया क्यों नहीं तुमने तुम मे जो टाइम बीद गया उसको लोटा नहीं सकते है त्यान कहते है लेकिन आगे ऐसा ना हो इसका पूरा ध्यान रखोंगा मैं अब से मैं तुम्हें हर दिन नोटिस करूँगा तुम इतना हैंडसम हो लेकिन मैंने कभी तुम्हें इस तरह से देखा ही नहीं क्योंकि मेरे दिमाग में पहले से एक बात बैठा दिया गया था कि हमेशा आमी लगों के साथ दोस्ती करना इसलिए मैंने किसी को इस तरह से नोटिस नहीं किया I'm sorry जान को कहते है क्या एस सॉरी काफी है तो त्यां कहते है तो मुझे क्या करना चाहिए जान को कहते है कुछ नहीं तो पर एत्यां जान को की हैंड पकाते है Mr. Jion John को इन दो दिनों में मुझे पता चला है कि प्यार क्या होते है इतनी दिनों से मैं जिमिन से इतना ज़दा कुलुजदी था उसके साथ इतना टाइम स्पन किया लेकिन मुझे कभी ए फिल नहीं हुआ जो मुझे इन दो दिनों में फिल हुआ है शायद नहीं पका वला मैं तुमसे प्यार का बैठा हूँ और ये कोई फेक नहीं है ए रियर लाव है मैं तुमसे बहुत प्यार का बैठा हूँ जौनकुक मेरे दिल तुम्हारे लिए धराखता है पाता नहीं तुम इसको सच मानोगे आफे जूट लेकिन इस सच है मैं तुमसे प्यार काता हूँ जौनकुक की आंकों से आंसों निकल रहते हैं वो भी त्यांग को कहते हैं त्यांग मैं तो तुमसे बच्पन से ही प्यार क दो इन दोनों को साथ में टाइम स्पेन करना होगा और तुम मेरे साथ चलो जिमिन कहते है योंगी मुझे तुमसे कुछ कहना है योंगी कहते है मैं समझ गया मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ जिमिन कहते है तुम पहले सी जानते हो योंगी कहते है हाँ जब से तुम मुझे मिले हो तुमसे मुझे नोटिस कर रहे थे और तुम मुझे देखते हो मुझे तब ही पता चल गा था कि तुम मुझे पसंद करते हो लेकिन प्यार करते हो यह आज पता चला और यह दोनों भी एक दुस्यों को हग करते हैं और इक दुस्यों को किस कर रहा था बहुत देर तक ये दुनों एक दूसरों का हाग करके बैठे हुए थी लेकिन आप एक दूसरों से अलग होते हैं तो पर जॉनकुक त्यांग को कहते हैं तुम्हारी इतनी क्यूट सी फेस देखकर मुझे किस करने का मन कर रहा है लेकिन मैं हॉस्पिटल पे हूना इसलिए किस नहीं कर रहा लेकिन जब त्यांग जॉनकुक से अलग होते हैं अब जॉनकुक त्यांग को टार्ण काते हुए उस हॉस्पिटल की बेड़ पे सुला देते हैं और उसके उपर आ जाते हैं और त्यांग को बहुत ही जदा डीपली किस काते हैं अब ये दोनों ही एक दूसरों को किस कर रह करें त्यांग आयू रेडी तो त्यांग केते हैं लेकिन मुझे ड़ लग रहा है कहीं बेट टूटना जाए तो जोंकु कहते हैं इसके लिए तुम्हें चिंता करने की जर्द नहीं इबेट थोड़ी हमारी है तूटता है तो तूटने दो और फिर जोंकु त्यांग के साथ करते हैं तो पर आंत में यूंगी और जिनी को बाहर से होस्पिटल की बेट टूटने की आवाज सुना ही देते हैं वह दोनों समझ आते हैं कि यह दोनों क्या कर गया है तो गाइस इस फैन फिशन की हाँ पर खातम करें एंड का पार्ट थोरा सा फानी था मुझे लगता है पता नहीं आप लोग को कैसा लगा तो आप लोग को अच्छा लागे तो लाइक कमेंटर शेया का देना और सब्सक्राइब का देना थेंक्यू सुमच गाइस